दोस्तों, आज हम बात करेंगे आपसे आयुर्वेद की एक बहुत गुणकारी मेडिसिन gokharu kwath के बारे में। गोखरू आप जानते हैं, जिसका दूसरा नाम गोक्षुर होता है, उसका बनाया गया या काढ़ा होता है, कुछ और दूसरी मेडिसिन इसके साथ में मिलाई जाती हैं। तो आज के इस वीडियो में हम जानकारी करेंगे कि किस तरह की यह मेडिसिन होती है, क्या-क्या इसके फ़ायदे होते हैं, इसको प्रयोग करने के दौरान किन सावधानियों की आपको ज़रूरत रखने की आवश्यकता होती है। तो चलिए हम अपनी वीडियो के मेन कंटेंट को शुरू करते हैं और सबसे पहले आपको इंट्रोड्यूस कराते हैं हम इस gokharu kwath के साथ में। जैसा कि आप देख रहे हैं, मेरे पास एक बोतल रखी है जो सांडू कंपनी की बनाई गई है और इसके ऊपर लिखा है गोक्षुर काढ़ा। पास से मैं आपको दिखा देता हूं ताकि आप इसका नाम और स्पेलिंग ठीक से समझ सकें। गोक्षुर जो हर्ब होती है वो मेन यूज़ की जाती है यूरिनरी ट्रैक्ट के डिसऑर्डर्स के लिए, पेशाब में जलन, पथरी की समस्या, गुर्दों में मवाद का बनना, उसके अलावा पेशाब की थैली में सूजन आना और पेशाब करते वक्त जलन, पेशाब के साथ में खून आना इत्यादि समस्याओं के इलाज के लिए गोक्षुर का उपयोग विभिन्न जड़ी बूटियों के साथ में किया जाता है। तो इस gokshur kwath की जो मेन मेडिसिन है वो गोक्षुर होती है। गोक्षुर के अलावा इसके अंदर जो यूज़ किए जाते हैं, धाय का फूल इसके अंदर यूज़ किया जाता है, बबूल की गोंद यूज़ की जाती है और गुड़ का यूज़ इस काढ़े को पकाने के लिए किया जाता है। ये तो हुई इसके कंपोजिशन की बात। अब हम एक एक करके जानते हैं कि किन किन रोगों में हम इस gokshur kwath का सेवन कर सकते हैं। सबसे पहला जो इसका उपयोग है वो रहता है मूत्र कृच्छता की अवस्था में। जिन लोगों को पेशाब कम आ रहा हो, कई बार बहुत ज़्यादा गर्मी लग जाने के कारण या पेशाब में बहुत ज़्यादा सीवियर इन्फेक्शन होने के कारण पेशाब कम आने लगता है, रुक रुक कर आता है, बूंद बूंद करके आता है, तो ऐसी कंडीशन में यह gokshur kwath देने से पेशाब का फ्लो बढ़ता है और आसानी के साथ में मूत्र त्याग हो जाता है। इसका दूसरा जो फ़ायदा हमें मिलता है वो उस कंडीशन में मिलता है कि जब बॉडी में वाटर रिटेंशन होने के कारण जगह-जगह एडिमा आने लगता है, पानी की सूजन आने लगती है, उस कंडीशन में हम इस gokshur kwath का सेवन कर सकते हैं। चूँकि यह मूत्र के प्रमाण को बढ़ाने वाला होता है तो शरीर में एकत्रित हुआ हुआ जो मूत्रांश है, मूत्र का जल अंश है, वो पेशाब के साथ में बाहर निकल जाता है और बॉडी पर से एडिमा कम होने लगता है।
इस gokshur kwath का तीसरा फ़ायदा हमें मिलता है पथरी की समस्या में, गुर्दे में अथवा मूत्र मार्ग में पथरी हो जाने पर। यह गोक्षुर काढ़ा ज़्यादा मात्रा में मूत्र निर्माण के कारण उस पथरी को आगे खिसकाता है और पेशाब के रास्ते बाहर निकालने में काफ़ी मदद करता है। यदि पथरी का साइज होता है पाँच छः सात एम एम तक तो बहुत आसानी के साथ में निकल जाती है और यदि बड़ी पथरी होती है तो साथ में दूसरी आयुर्वेदिक मेडिसिन के साथ में इसका सेवन करने से वह पथरी टूट करके अथवा गलकर शरीर से बाहर निकल जाती है। उसके अलावा विभिन्न इन्फेक्शन के कारण, शरीर में बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाने के कारण अक्सर पेशाब के साथ में खून आने की समस्या होने लगती है। पेशाब करते वक्त रोगी को बहुत ज़्यादा दर्द की अनुभूति होती है, बहुत ज़्यादा जलन होती है और कई बार ऐसा भी होता है कि उस दर्द के डर की वजह से रोगी पेशाब करने तो जाता है लेकिन बिना पेशाब करे ही वापस आ जाता है, बहुत ज़्यादा उसको बेचैनी बनी रहती है। तो ऐसी कंडीशन में इस gokshur kwath का नियमित सेवन करते रहने से यह सब मूत्र विकार शांत होते हैं, पेशाब में खून का आना बंद होता है और पेशाब के साथ में होने वाला जो दर्द है वो भी ख़त्म होता है, काफ़ी अच्छा रोगी को आराम हो जाता है। तो फ्रेंड्स, यह कुछ मेन फ़ायदे थे इस गोक्षुर काढ़ा अथवा गोखरू क्वाथ से जो हमें मिलते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि फ़िलहाल मेरे हाथ में यह 450 ml की बोतल है जो सांडू कंपनी की बनाई गई है। मार्केट में आपको दूसरी कंपनियों का भी गोक्षुर काढ़ा बना बनाया मिल जाता है, तो आप किसी भी अच्छी कंपनी का लेकर के प्रयोग कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं इस प्रोडक्ट की डोजिंग के बारे में, कितनी मात्रा में इसको हमें सेवन करना चाहिए। जो छः महीने से छोटे बच्चे हैं उनको इसका सेवन अपने वैद्य के परामर्श के बाद ही कराएं, स्वयं से उसको सेवन ना कराएं। उसके बाद में जो छः माह से लेकर के और तीन चार साल की आयु तक के बच्चे हैं उनको केवल एक एक एम एल की मात्रा में दिन में दो बार यह देना है। उससे पहले भी आपको अपने आयुर्वेदिक डॉक्टर से परामर्श करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहता है। जिन बच्चों की आयु पाँच साल से लेकर चौदह पंद्रह साल तक है, सोलह साल तक है, उनको आप दो से लेकर चार एम एल की मात्रा में दिन में दो बार सेवन करा सकते हैं। और पंद्रह सोलह साल से अधिक आयु के बच्चे और वयस्क आदमियों के लिए इसकी जो मात्रा है वो बीस एम एल प्रति खुराक में दी जाती है। दिन में दो अथवा तीन बार इसका सेवन कराया जा सकता है। चूँकि यह क्वाथ है तो इसमें अपने आप में ही जल की मात्रा काफ़ी अच्छी होती है, बट फिर भी सलाह दी जाती है कि इसको गुनगुने गर्म जल के साथ में मिलाकर ही सेवन किया जाए। बीस एम एल दवा को आप लगभग बीस एम एल गुनगुने गर्म पानी के साथ में मिलाकर सेवन करें और उसके बाद में दोबारा लगभग डेढ़ सौ दो सौ एम एल गुनगुना गर्म पानी आप घूट घूट करके पी लीजिए ताकि इसके अच्छे प्रभाव आपको देखने में मिले। इस काढ़े को दोबारा गैस पर रखकर गर्म करने की आवश्यकता नहीं होती है। ऐसा करने से इसके औषधीय गुण जो हैं वो समाप्त हो जाते हैं। उसके बाद सवाल आता है कि कितने लंबे समय तक हम इस gokshur kwath को सेवन कर सकते हैं। सामान्य तौर पर 20 एम एल की मात्रा में सुबह शाम सेवन करने से एक बोतल यह लगभग 11-12 दिन चलती है और एक रोगी नियमित तौर पर सेवन करते हुए लगातार 8-10 बोतल का सेवन कर सकता है अथवा जब तक विकार शांति हो तब तक इसका सेवन कर सकता है। समय समय पर गुर्दों को डिटॉक्स करने के लिए, यूरिनरी ट्रैक्ट को सफाई करने के लिए भी स्वस्थ आदमी भी 2-3 महीने में एक बार इसकी एक या दो बोतल का सेवन कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। बहुत ही सुरक्षित यह मेडिसिन गोक्षुर काढ़ा होती है। किन सावधानियों की आपको ज़रूरत होती है? चूँकि इस मेडिसिन को बनाने में गुड़ का प्रयोग किया जाता है तो कुछ परसेंट लोगों के साथ में ऐसा होता है कि इसका सेवन करने से आ, शुगर का लेवल बढ़ जाता है। तो यदि आप डायबिटीज़ के रोगी हैं तो इसका सेवन करते वक्त नियमित तौर पर हर दूसरे तीसरे दिन अपना शुगर का लेवल जांच करते रहें और यदि इसके सेवन से शुगर का लेवल बढ़ता है तो आप इसका सेवन करना कुछ समय के लिए बंद कर दीजिए। दूसरी बात, बोतल को प्रयोग करने से पहले आप अच्छे तरीके से हिला लीजिए एक बार, और चूंकि कांच की बोतल है तो इसको आप पकड़ने के लिए सावधानी बरतें। क्वाथ इसमें से निकालने के बाद में ढक्कन को टाइट बंद करके रख दीजिए, साथ ही ढक्कन को थोड़ा सा गीले कपड़े से पोंछ दीजिए जिससे कि इसके ऊपर चींटी इत्यादि ना लगे। सबसे आखिर में बात करते हैं इस मेडिसिन की <clears throat> लाइफ के बारे में। तो पैकेजिंग के ऊपर दी गई एक्सपायरी डेट के हिसाब से पैकिंग की डेट से लगभग दो साल तक यह gokshur kwath जो है ख़राब नहीं होता है, अर्थात इसकी दो साल लाइफ होती है। प्राइस की बात करें तो साढ़े चार सौ एम एल की यह बोतल सांडू gokshur kwath एक सौ अस्सी रुपये की अवेलेबल होती है। आपको अपने आसपास किसी भी आयुर्वेदिक दवाइयों की दुकान पर अथवा प्रमुख मेडिकल स्टोर पर आसानी के साथ में आपको मिल जाती है। इसके अलावा आप इसको ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप ऑनलाइन ऑर्डर करके भी इसको अपने घर पर मंगा सकते हैं। तो दोस्तों, यह कुछ बेसिक जानकारी थी इस gokshur kwath के बारे में।
जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो पर आप एक लाइक कर दीजिए। इस दवा से संबंधित आपके कुछ सवाल हों, आपके मन में आ रहे हों तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। अब से पहले आपने इस दवा का सेवन किया है, कैसा आपका परिणाम रहा, आप फीडबैक के तौर पर मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। बहुत जल्दी ही मैं एक और नई वीडियो में किसी नई मेडिसिन की जानकारी के साथ में आपसे मुलाकात करूंगा। तब तक आप अपना ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।